हज़ारों खर्चने के बाद हम एक महंगा foundation खरीदते हैं, लेकिन जब वो foundation अच्छे से परफॉर्म नहीं करता है, कुछ देर रखने के बाद चेहरा cakey हो जाता है, काला पड़ जाता है। आज हम जानेंगे foundation को Long Lasting रखने के कुछ आसान से तरीके। चलिए गाइज शुरू करते हैं आज का और एक वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस करके आप इस चैनल के सब्सक्राइबर बन सकते हैं। वैसे तो foundation को Long Lasting रखने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसे ही आसान पांच तरीकों के बारे में बताने वाली हूँ। क्या आपको भी लगता है कि ज़्यादा foundation लगाऊंगी मतलब मेरा मेकअप Long Lasting होगा? वेल, ये एकदम गलत थिंकिंग है। अगर आप भी चाहते हैं आपका foundation हो Long Lasting तो हमेशा एक चीज़ याद रखिए, लेस is more. इसके लिए आप एक बर्तन में लीजिए थोड़ा सा ठंडा पानी, उसमें आप अपने foundation को दो से तीन बूंद डाल दीजिए। कुछ देर वेट कीजिए और उसके बाद एक ब्रश की मदद से वो foundation उठा लीजिए और अपने चेहरे पे लगा लीजिए। लगाने के बाद उसको अच्छे से ब्लेंड कीजिए। इससे आपको अच्छा कवरेज मिलेगा और आपका foundation होगा Long Lasting. Foundation को ब्लेंड करते करते हो गए हो परेशान, लेकिन फिर भी आपको स्मूथ फिनिश नहीं मिल रहा है, तो ये हैक ट्राई कर सकते हो। इसके लिए आपको लेना है ट्रांसल्यूशन पाउडर या फिर रोज़ पाउडर। Foundation लगाने से पहले अपने चेहरे पे थोड़ा सा पाउडर लगा लो और ब्रश की मदद से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लो और उसके बाद आप जो foundation लगा रहे हैं उसको लीजिए और अपने चेहरे पे लगाइए और ब्रश की मदद से इसको ब्लेंड कीजिए। इससे आपको ना ही स्मूथ फिनिश मिलेगा बल्कि आपका foundation होगा Long Lasting. अगर आपके पास एक कम बजट का foundation है जो स्वेट प्रूफ नहीं है, लगाने के बाद बहुत ज़्यादा पसीना होता है, उसको स्वेट प्रूफ बनाने के लिए ये आसान सा तरीका आजमा सकते हो। इसके लिए आपको लेना है अपना foundation, उसके साथ मिलाना है चुटकी भर पाउडर। पाउडर में आप रोज़ पाउडर ले सकते हो, बेबी पाउडर ले सकते हो या फिर ट्रांसल्यूशन पाउडर भी ले सकते हो। इसको थोड़ा सा मिला लीजिए। मिलाने के बाद ब्रश की मदद से उस foundation को अपने चेहरे पे लगाइए और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दीजिए। बस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो भी पाउडर आप ले रहे हो वो आपको थोड़ा सा ही लेना है। अच्छा कवरेज पाने के लिए ब्रश इस्तेमाल करें या फिर ब्यूटी ब्लेंडर। मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप ब्रश को इस्तेमाल कीजिए, ब्यूटी ब्लेंडर को मत इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर स्पंज है तो इसमें foundation बहुत जल्दी सोख हो जाता है। अगर आप स्मूथ फिनिश और अच्छा कवरेज चाहते हैं तो हमेशा ब्रश की मदद से ही foundation को ब्लेंड किया करें। और अंत में एक ऐसा टिप जो सभी को पता है, मेकअप खत्म होने के बाद सेटिंग स्प्रे का इस्तेमाल करना बिल्कुल मत भूलना। आपके पास जो भी बजट फ्रेंडली सेटिंग स्प्रे है उसको लीजिए और अच्छे तरीके से अपने चेहरे पे स्प्रे कर दीजिए। इससे आपका मेकअप Long Lasting रहेगा और स्वेट प्रूफ भी रहेगा।